दोस्तों एक बार फिर आपका स्वागत है आपके अपने चैनल YOUR INTRADAY COACH में। दोस्तों अभी कुछ ही दिन पहले मैंने एक वीडियो आप लोगों को दिया था और मैंने आप लोगों से कहा था कि डिमांड और सप्लाई जोन कैसे ड्रॉ करते हैं, और आज मार्केट ने ठीक उसी डिमांड और सप्लाई जोन पर काम किया जैसा कि मैंने आपको बताया था। तो हम लोग देखते हैं कि जो हमने आपको ये वीडियो दिया था ना कि न्यू लर्निंग सीरीज 192 वाला, इस वीडियो में मैंने आपको क्या बताया था और कैसे मार्केट बिहेव किया उसको हम लोग आज समझने की कोशिश करते हैं। चलिए चार्ट के ऊपर चलते हैं। देखिए ये निफ्टी 50 का चार्ट है। आप लोगों को मैंने साफ-साफ बताया था कि ये जो है इसको कहते हैं RESISTANCE जोन। ये पूरा क्या है? RESISTANCE जोन है। ये क्या है? RESISTANCE और SUPPORT जोन है। ये क्या है? RESISTANCE और SUPPORT जोन है। मार्केट क्या करेगा? इस जोन में SUPPORT लेगा और यहां पर RESISTANCE फेस करेगा। तो मैंने आपको बताया था कि मार्केट अगर इस जोन से, यहां से, यहां से, यहां से, यहां से, कहीं से भी अगर ये RESISTANCE लेता है और ऊपर की तरफ एक विक बनती है तो आप यहां पर सेल करके चल सकते हो। ठीक इसी तरह के यहां पर अगर नीचे से विक बनती है, कहीं से भी, इस लाइन से बने, इस लाइन से बने, <coughs> सॉरी, तो आप यहां पर बाई कर सकते हो। अब जरा इसको समझने की कोशिश करो। जो मैंने आपको बताया था, क्या मार्केट उस तरह से चला? मार्केट ने जब ये एक कैंडल बनाई और यहां पर मार्केट ने RESISTANCE लिया, इस कैंडल के नीचे आप सेल कर सकते थे, ये आपका स्टॉप लॉस होता और आपको एक बहुत अच्छा मूव कैप्चर करने को मिलता। ठीक इसी तरह यहां पर इस कैंडल ने SUPPORT ले लिया। अगर आप इसमें छोटी कैंडल पर जाएंगे, 5 मिनट के चार्ट को मैं इसमें कन्वर्ट करता हूं, फिर आपको और समझाता हूं कि अगर आप 5 मिनट के चार्ट पर भी देखेंगे तो आपको समझ में आएगा। देखिए यहाँ पर, यहाँ पर मार्केट ऊपर ओपन हुआ, यहाँ पर इसने विक बनाई, मार्केट नीचे आया और ये जोन में इसने SUPPORT लिया। SUPPORT लेके मार्केट धीरे धीरे हमारे कहाँ तक आया? RESISTANCE जोन तक। तो अगर आप यहाँ से यहाँ तक का आराम से आप मूव कैप्चर कर सकते थे। ठीक इसी प्रकार इस रेड कैंडल के नीचे अगर आप सेल करते हो और चुपचाप बैठे रहते तो यहाँ से यहाँ तक, यानी एक बार ऊपर का और एक बार नीचे का मूव आप आसानी से कैप्चर कर सकते थे। तो इस जोन में मैंने आपको ट्रेड करने के लिए मना किया है।
इस जोन में ट्रेड करने के लिए मना किया है, इस जोन में ट्रेड करने के लिए मना किया है, इस जोन में ट्रेड करने के लिए मना किया है। तो आपको करना क्या है, जैसे ही मार्केट इस जोन के ऊपर निकले आपको बाई करना है, इस जोन के नीचे जाए आपको सेल करना है, इस जोन के ऊपर जाए आपको बाई करना है, इस जोन के नीचे जाए आपको सेल करना है। तो आपको मैंने सारी चीज़ें बताई थी। अगर आप हमारे TELEGRAM CHANNEL को फॉलो करते होगे तो आपको पता होगा, मैं TELEGRAM CHANNEL पे यही चीज़ आपको दिखा देता हूँ। मैंने निफ्टी बैंक का चार्ट आपको शेयर किया था, मैंने आपसे साफ-साफ कहा था इसके ऊपर निकले बाई करना, इसके नीचे जाए सेल करना। देखिए मार्केट ने ठीक इसी तरह यहाँ पर इसने RESPECT किया मार्केट, और उसके बाद बिल्कुल यहाँ तक आया। इस जोन में मार्केट ने क्या किया, RESPECT किया। तो आप SUPPORT पे बाई बनता है और RESISTANCE पे सेल बनता है। ये हमने आपको दो दिन पहले ही ये आप लोगों को डाल दिया था SUPPORT जोन बना के। तो समझ सकते हो आप कि आपको मार्केट में ट्रेड कैसे लेना है। चलिए ये तो बात हो गई निफ्टी की, इसे पंद्रह मिनट के चार्ट पे दोबारा कर लेते हैं। अब बात कर लेते हैं निफ्टी बैंक की। निफ्टी बैंक की बात कर लेते हैं। अब जरा इसमें देखिए ध्यान से क्या हुआ, सेम वही चीज़ हुई। सॉरी ये तो निफ्टी का ही चार्ट है, निफ्टी का बैंक का चार्ट लगाते हैं। ये देखिए मैंने आपसे कहा था कि इस जोन में ट्रेड आपको नहीं करना है, मार्केट इस जोन के ऊपर निकला ही नहीं। अगर आप देखेंगे तो मार्केट जो है कितनी बार, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार यहां तक आया, लेकिन इसके ऊपर जाके रुका नहीं। मार्केट ने नीचे का जोन तोड़ा, यहां पर आप इसे सेल कर सकते थे, यहां से यहां तक सौ पॉइंट से ज्यादा आपको कैप्चर करने को आसानी से मिलता। तो मार्केट इसी तरह से चलता है, केवल आपको पता होना चाहिए कि आपको एंट्री कहाँ लेना है और कहाँ पर आपको टारगेट बनाना है। अब देखिए मार्केट ने क्या किया, हमने आपको यहाँ से बहुत गैप दिया था। अगर आप देखें तो यहाँ पर भी एक जोन है, मैं इसको भी आपको बना देता हूं तो आपको पता चलेगा कि यहाँ से लेके यहाँ तक एक जोन है। तो अगर आप इस जोन को बना लेंगे तो फिर आपके पास यहाँ पे केवल सौ पॉइंट का मूव रह जाएगा। इसलिए हमने आपको ये जोन बना के नहीं दिया था कि कम से कम अगर आप कैप्चर करो तो एक अच्छा पॉइंट कैप्चर करो, इसलिए मैंने इसको बना के नहीं दिया। अब आपको करना क्या है, कल के लिए ट्रेड के लिए बात करें अगर तो चार्ट ओपन हो जाने दीजिए, कुछ नेट में दिक्कत है। हाँ, तब तक मैं बता देता हूँ, आज मैंने चार ट्रेड लिए। एक अठारह छः सौ का पुट हमने सेल किया था, अठारह छः सौ का कॉल हमने बाई किया था, चवालीस पाँच सौ का पुट सेल किया था और चवालीस दो सौ का पुट हमने लिया था। इन चारों में मिला के हमको कुल चौंसठ हज़ार का प्रॉफिट हुआ है। इसको मैं रिफ्रेश कर देता हूँ दो तीन बार।
तो छोटे-छोटे प्रॉफिट आप बना सकते हो, कोई मुश्किल नहीं आता है। चलिए अब मैं आपको इस चीज़ को समझाता हूँ कि आपको कल ट्रेड अगर लेना है तो कहाँ पर आप ले सकते हो। बिल्कुल सिंपल सा तरीका है। मार्केट ने क्या किया, मार्केट ने इस जगह पर आके SUPPORT लिया है। आप देख रहे हैं जो पहले RESISTANCE हुआ करता था वो अब क्या बन गया है, SUPPORT बन गया। अब अगर मार्केट इसको ब्रेक करता है कल, तो आप 18,574 पर आप क्या कर सकते हो, सेल कर सकते हो। यहाँ पर आप सेल कर सकते हो। स्टॉप लॉस क्या डालोगे, इसका जो ऊपर वाली लाइन है 18,585, यानी केवल 9 पॉइंट का आप स्टॉप लॉस लेकर सेल कर सकते हो। और टारगेट क्या रखोगे, 506, 18,506 तक का आप टारगेट ले सकते हो। लेकिन अगर मार्केट कल यहीं से घूम जाता है और यहीं पर SUPPORT ले लेता है तो आप 18,574 का स्टॉप लॉस लेके और 18,642 लेवल तक के लिए आप वेट कर सकते हो। देखिए जो मैं बोल रहा हूं उसको आज मैं लिख नहीं रहा हूं, मैं चाहता हूं कि आप वीडियो को दोबारा सुनें और अपनी कॉपी पे नोट करें कि आपको बाई कहाँ करना है। अगर मार्केट इसी एरिए में कल ओपन होता है और ओपन होके ऊपर की तरफ निकलता है तो यहाँ पर आपको इसको बाई करना है 18,574 का एसएल लेके, और 18,642 का टारगेट आपके दिमाग में रहना चाहिए। अगर मार्केट इसके नीचे चला जाता है तो आप 18,574 पर सेल करोगे और 18,585 का आप एसएल लोगे। और यही मान लो अगर हम आपसे कहें कि नहीं मार्केट यहाँ पर गैप अप खुल गया, अगर मान लो मार्केट कहीं यहाँ खुल गया तो यहाँ आपको बिल्कुल भी ट्रेड नहीं लेना। ट्रेड कब लेना है, वेट करना है जब मार्केट 18,665 के ऊपर एक कैंडल क्लोज कर दे, उस कैंडल के ऊपर आपको बाई करना है, 18,642 का एसएल डालना है और 18,720 के टारगेट के लिए आपको यहाँ पर वेट करना है। मार्केट मान के चलो कि गैप डाउन खुल गया, सपोज करो यहाँ खुल गया, तो यहाँ पर अगर SUPPORT लेता हुआ दिख रहा है तो यहाँ पर आप बाई करेंगे, 489 का आप एसएल डालेंगे, यानी कितना हो गया 11 और 6 17, 17 पॉइंट का केवल एसएल रहेगा और 18,574 का टारगेट, यानी 17 पॉइंट के कंपैरिजन में आपको लगभग लगभग 70 पॉइंट का टारगेट मिल रहा है। यहाँ पे 9 पॉइंट के कंपैरिजन में आपको लगभग लगभग 70 पॉइंट का टारगेट मिल गया। तो ट्रेड ऐसे ही किया जाता है, लेकिन होता क्या है, जनरली लोग सोचते हैं कि कहीं मेरा ट्रेड मिस ना हो जाए, मैं ट्रेड लेने से चूक ना जाऊं, इसलिए वो वेट नहीं करते हैं। आपको शांति से बैठना है, वेट करना है।
जैसे मैंने ऊपर ट्रेड लिया, वेट किया इस लेवल के आने का, अपना स्टॉप लॉस धीरे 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 क्या करता गया, मैं इस ट्रेल करता गया कि अगर किसी कोई स्पाइक आता है या किसी कारण से मार्केट घूमता है तो हम वहां से एग्जिट कर जाएंगे। तो ये तो हो गई बात निफ्टी की। अगर हम बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी पे आ जाते हैं। बैंक निफ्टी पे भी मैंने आपको थोड़ा गैप के साथ दिया था। अगर आप चाहें तो एक यहाँ पर एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर एक SUPPORT और एक RESISTANCE है। अब देखिए मार्केट ने क्लोजिंग कहाँ दी है, यहाँ दी। अब मान के चलो मार्केट इसी एरिया में कहीं कल ओपन होता है और ओपन होके ये 44061 को ब्रेक करता है, तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हो, सेल कर सकते हो। स्टॉप लॉस क्या डाल सकते हो, ये आपका स्टॉप लॉस होगा, यहाँ पर आप सेल करो, राइट। और आपका टारगेट कौन सा होगा, ये वाली लाइन आपका टारगेट होगा। अब मान के चलो मार्केट गैप डाउन खुल गया, यहाँ खुल गया, गैप डाउन खुलने के बाद मार्केट नीचे गया, नीचे गया और फिर ये घूमा घूमा यहाँ पर, तो आप इस जगह पर आप इसे बाई कर सकते हो, ये स्टॉप लॉस डाल सकते हो, ये आपका टारगेट हो जाएगा, राइट। दूसरा टारगेट आप स्टॉप लॉस ट्रेल करोगे तो ये हो जाएगा। अगर मान के चलो कि मार्केट यहाँ पर क्लोज हुआ है और ये ओपन इस जगह हो जाता है, अगर गैप अप ओपन हो जाता है, यहाँ कहीं ओपन हो जाता है, तो आपको देखना है कि क्या मार्केट कम से कम 15 मिनट इस जगह रुका है कि नहीं रुका है। तो जो पहली कैंडल बनेगी इस लाइन के ऊपर, उसके हाई के ऊपर आपको बाई करना है। आप 15 मिनट की जगह 5 मिनट की भी कैंडल ले सकते हो, 5 मिनट की कैंडल लेके आपको बाई करना है, ये आपका स्टॉप लॉस रहेगा और ये आपका टारगेट रहेगा। तो इस तरह से आप टारगेट के लिए जा सकते हो। बड़ा गैप अप खुल जाए, बड़ा गैप अप खुल जाए और यहाँ पे कोई एक शूटिंग स्टार टाइप की कैंडल बना दे, जैसे ही इस लाइन के नीचे निकलेगा आप यहाँ पर सेल कर सकते हो, ये आपका एसएल हो जाएगा और ये आपका टारगेट हो जाएगा। तो ये SUPPORT और RESISTANCE लोगों ने हमसे कहा कि सर कैसे ट्रेड करें। वैसे जिन लोगों ने वीडियो नहीं देखा है वो जाकर देख लें, ये वीडियो में मैंने आपको पूरा डिटेल से बताया है कि डिमांड, डिमांड सप्लाई जोन को ड्रॉ कैसे करते हैं <coughs> और डिमांड सप्लाई जोन पर ट्रेड कैसे लेते हैं। तो दोस्तों ये सारी चीजें हैं जो मैंने आपको समझा दी हैं, इन्हीं के अकॉर्डिंग हम भी कल ट्रेड लेंगे, आप भी कल ट्रेड ले सकते हो। तो ट्रेड हमको बिल्कुल इसी हिसाब से करना है जिस हिसाब से मैंने आपको समझाया। तो दोस्तों अगर वीडियो और अच्छी तरह समझना है एक बार और देखो, आप जितनी बार वीडियो देखोगे आपकी चीज़ दिमाग में उतनी ही क्लियर होगी, और जब चीज़ें सारी क्लियर हो जाती हैं तो आप ट्रेड लेने में आपको आसानी होगी। दोस्तों इसी के साथ वीडियो समाप्त करता हूँ, धन्यवाद।